हर घर में माँ की पूजा हो ऐसा संकल्प उठाता हूँ मैं, दुनिया की हर माँ के चरणों में ये शीश झुकाता हूँ मैं, दुनिया की हर माँ के चरणों में ये शीश झुकाता हूँ। हाय गाइस, मैं हूँ भीम और आप देख रहे हैं भीमा चित्रा यूट्यूब चैनल। तो नमस्कार, सत श्री अकाल सभी मित्रों का स्वागत है आपके अपने चैनल भीमा चित्रा पर। तो भाई तैयारी जीत की अभियान शुरू है, रविवार चर्चा आज आपका तीसरा पार्ट है। इसमें प्रैक्टिस सेट हैं और वो भी ऐसे प्रैक्टिस सेट होते हैं जो आपके एग्ज़ाम में ज़रूर मिलेंगे, क्वेश्चन यहीं से आएंगे। तो चलिए बिना देरी किए हुए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। भाई चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि तैयारी जीत की अभियान चालू है। तो भाई आपको पता ही है ये आपका दो तीन महीना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो भाई प्लीज़ आपका जो भी एक्स्ट्रा टाइम बर्बाद होता हो, बेस्ट होता हो, तो उसे छोड़ दें, क्योंकि तीन महीने में आपकी ज़िंदगी सेट होने वाली है। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। आपके डेस्कटॉप पर क्वेश्चन आ चुका है प्रैक्टिस का, तैयारी जीत की तरफ बढ़ते हैं। आपके डेस्कटॉप पर पहला ही क्वेश्चन दिखाई दे रहा होगा कि विकास एवं वृद्धि, विकास एवं वृद्धि है तो क्या है? आपके सामने चार विकल्प हैं मेरे दोस्त। एक दूसरे के पूरक होते हैं, एक दूसरे के समान होते हैं, एक दूसरे के विरोधी होते हैं, या फिर कोई नहीं। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जो आपका विकास एवं वृद्धि होते हैं भैया एक दूसरे के पूरक होते हैं, यानी कि विकल्प नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं आपका नेक्स्ट यानी कि दूसरा क्वेश्चन, बाल विकास का निर्धारण किया जाता है। तो बाल विकास का निर्धारण किया जाता है, विकल्प आप देख के बताइए कैसे किया जाता है कि बालक की वंशानुगत, वंशानुगत संरचना द्वारा, बालक संबंधी वंशानुगत तथा वातावरण दोनों की जटिल संरचना द्वारा, या फिर बालक संबंधी वातावरणीय प्रभाव द्वारा, या फिर कोई नहीं। आपके सामने चार विकल्प हैं, चारों में से एक आंसर सेलेक्ट कीजिए। एक चीज़ कहना चाहेंगे भाई, मैं थोड़ा सा इसमें टाइम दूंगा, आप अपना भी आकलन कीजिए, जिस भाई का जितना सही होगा कमेंट में बताइएगा। ये 25 क्वेश्चन है, अगर आप 20 प्लस क्वेश्चन करते हैं तो बहुत अच्छा है, क्योंकि ये क्वेश्चन जितने भी हैं सभी कंपटीशन लेवल के हैं। तो प्लीज़ आप पहले आंसर अपना ईमानदारी से आकलन करके कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपका कितना जो है सही हो रहा है। तो भाई ये तैयारी जीत की तीसरी पार्ट है, आपको एक एक पार्ट हर संडे को मिलेगी, संडे स्पेशल। तो चलिए क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन दूसरे का आंसर आपका हो जाता है B, B is the right answer, यानी कि आपका राइट आंसर हो जाता है बालक संबंधी वंशानुगत तथा वातावरण दोनों की जटिल संरचना द्वारा होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे भाई, कि जन्म से मृत्यु तक चलने वाली प्रक्रिया है। तो जन्म से मृत्यु तक चलने वाली प्रक्रिया क्या होती है आपको पता ही होगा क्या होती है भाई। तो बहुत ही साधारण क्वेश्चन है और हमने कई बार कहा कि साधारण क्वेश्चन को साधारण ना समझिए, क्योंकि जब एक नंबर से बंदे का सिलेक्शन रुकता है ना तो उसका दर्द यार पूछो फिर समझ में नहीं आता। और क्वेश्चन जो होता है वो आसान क्वेश्चन बहुत आसानी से गलत हो जाता है, क्योंकि ओवर कॉन्फिडेंस होता है ना। तो इसी बगैर भाई ध्यान से थोड़ा सा देखिए, आजकल क्वेश्चन इस तरह पूछ लेता है, नहीं उसी में छोटा सा लग जाएगा और आपने हाँ रटा है तो नहीं में वो क्वेश्चन गलत हो जाता है। तो, तो आपका तीसरे का जो आंसर हो जाएगा वो बी हो जाएगा। विकास एक ऐसी प्रक्रिया है मेरे दोस्त कि वो जीवन प्रयत्न चलती रहती है, कुछ ना कुछ विकास आपका होता रहता है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव कोशिका में गुणसूत्र पाए जाते हैं, तो मानव कोशिका में गुणसूत्र कितने पाए जाते हैं? विकल्प चार हैं। आपका राइट आंसर किस पे जाता है? तो आपका राइट आंसर हो जाता है मेरे दोस्त किस पे जाता है? सी पे छियालीस। आप अपना आकलन कीजिए, थोड़ा सा इसी वजह से टाइम दे रहे हैं, आप अपना नंबर कलेक्ट करके कमेंट में ज़रूर बताएँ। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि वर्तमान में मनोविज्ञान है, तो वर्तमान में यहाँ पर मनो होना चाहिए, मना लिख उठा कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पर मनोविज्ञान होना चाहिए। वर्तमान में मनोविज्ञान है तो मनोविज्ञान किस चीज़ का विज्ञान है? मतलब मस्तिष्क का या फिर चेतना का या फिर आत्मा का या फिर व्यवहार का, यही आपको बताना है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा D is the right answer. तो आपका व्यवहार का विज्ञान है कौन सा? ये जो मनोविज्ञान है इस समय व्यवहार का विज्ञान कहलाता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट आपका है कि विकास प्रक्रिया के संदर्भ में मैकडूगल का योगदान है, तो योगदान कितना है, क्या है, कैसे है, सभी जान लेते हैं। तो भाई आपके सामने चार विकल्प हैं, चारों का आंसर आपके सामने है, एक आंसर आप कलेक्ट कीजिए तो आपका राइट आंसर हो जाता है C is the right answer, यानी कि चौदह मूल प्रवृत्तात्मक व्यवहार का विश्लेषण किया है। ये पिछली बार यूपी टेट में 2019 का जो यूपी टेट बीता है उसमें भाई पूछा गया था मैकडूगल ने किसका जो है खोज किया या फिर किसके बारे में बताया है, तो मूल प्रवृत्ति के बारे में बताओ, कितना बताया है, चौदह बताया है। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, बालक के विकास की प्रक्रिया एवं विकास प्रारंभ होता है। तो बालक की जो विकास की प्रक्रिया एवं विकास प्रारंभ होता है तो कब से होता है मेरे दोस्त, तो ये आपको बताना है। चार विकल्प आपको सामने हैं डेस्कटॉप पर, तो चारों में से राइट आंसर कलेक्ट कीजिए, जल्दी कीजिए भाई, और अपना कमेंट में आंसर यानी कि आप अपना कमेंट में उत्तर ज़रूर बताइएगा। तो आपका राइट आंसर हो जाता है मेरे दोस्त कौन सा, आपका C is the right answer. तो जन्म से पूर्व ही बच्चे का जो विकास है भ्रूणावस्था से यानी कि गर्भावस्था से ही शुरू हो जाता है। चलिए आगे देखते हैं आवृत्ति क्या है। आपका आठवें नंबर का क्वेश्चन है, तो आवृत्ति क्या है ये आपको बताना है।
चार विकल्प हैं, चारों का राइट आंसर कलेक्ट कीजिए। तो आपका विकल्प हो जाता है भैया विकल्प number D is the right answer, यानी कि एक जैविक क्रिया है जो आवृत्ति होती है, ये आपकी एक जैविक क्रिया है। चलिए नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन है, विकास के लिए आवश्यक है। नाइन नंबर का क्वेश्चन, तो आपके सामने चार विकल्प हैं भाई, चारों से जल्दी जल्दी कीजिए भाई कमेंट और अपना आंसर कलेक्ट करते जाइए। आप अगर 20 प्लस क्वेश्चन करते हैं तो बहुत बढ़िया है, आपकी तैयारी बहुत अच्छे से है, क्योंकि क्वेश्चन इतना आसान नहीं है, सभी के सभी क्वेश्चन पूछे गए हैं और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आपका D is the right answer हो जाता है, यानी कि आपका ए और सी दोनों क्वेश्चन सही है, जन्मजात और वातावरण, ठीक है, सॉरी ये वाला ए और सी सही हो जाएगा, यानी कि अधिगम और वातावरण ये वाला नहीं, यानी कि D is the right answer. चलिए विकास के लिए आवश्यक होता है तो क्या होता है विकास के लिए भाई, विकास के लिए क्या आवश्यक होता है ये आपको बताना है। मूर्त अमूर्त वातावरण कोई नहीं, तो जल्दी से अपना आंसर कलेक्ट कीजिए। तो दसवें का जो भैया आपका C is the right answer हो जाता है, यानी कि विकास के लिए सबसे अधिक वातावरण की आवश्यकता होती है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, ग्यारह नंबर का क्वेश्चन है आपके सामने कि पूर्व बाल्यावस्था है तो क्या है मेरे दोस्त, जन्म से छः वर्ष है या फिर जन्म से तीन वर्ष है या फिर तीन से सात वर्ष है या फिर तीन से छः वर्ष है। तो फटाफट कमेंट कीजिए आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा। सिक्स इलेवन नंबर का क्वेश्चन, इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, यानी कि तीन से छः वर्ष आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्या पूर्व बाल्यावस्था की आयु होती है। चलिए अगला देखते हैं बारह नंबर का क्वेश्चन कि पीनियल ग्रंथि से विकास होता है, तो पीनियल ग्रंथि जो होती है इससे क्या विकास होता है, समाज का, शिक्षक का, नैतिक का, मस्तिष्क का। तो ये भाई हर बंदा जानता होगा, हर भाई जानता होगा मस्तिष्क का। तो आपको पता है भीमा चित्रा यूट्यूब स्टडी सिर्फ और सिर्फ शिक्षक की बात करता है, शिक्षक बनाने की बात करता है। तो भाई आप इस चैनल से जुड़ जाइए और अगर आप शिक्षक की तैयारी कर रहे हैं तो इससे बेहतर चैनल आपको नहीं मिलेगा। और इससे बेहतर प्रश्न जो आपको दिखाई दे रहे हैं रविवार चर्चा तैयारी जीत की, तो तैयारी जीत की में शामिल हो जाइए और तैयारी जीत कर ही अपने सपनों को पूरा करिए। तो आपका राइट आंसर हो जाता है मस्तिष्क, जो पीनियल भैया ग्रंथि होती है ये मस्तिष्क का विकास करती है। चलिए आगे देखते हैं, शरीर की लंबाई बढ़ाना है, तो शरीर की लंबाई जो है बढ़ाना है क्या है, विकास है, अभिवृद्धि है, अमूर्त है, कोई नहीं है। तो आपको पता ही होगा आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, B is the right answer, यानी कि अभिवृद्धि है, ऑलरेडी पहले से ही टिक लग चुका है, तो ये आपका बी नंबर का आंसर जो है राइट हो जाएगा। चलिए चौदह नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, विकास के कितने पक्ष होते हैं ये आपको बताना है। तो भाई विकास के कितने पक्ष होते हैं जल्दी से अपना कमेंट कर लीजिए, आप अपना आंसर कलेक्ट कर लीजिए। तो चौदह नंबर का जो क्वेश्चन है B is the right answer हो जाएगा, यानी कि पांच पक्ष होते हैं आपके विकास के। चलिए अगला देखते हैं, विकास की कितनी अवस्था होती है, ये तो हर भाई हर बहन को पता ही होगा। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा कौन सा, पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है दोस्त, आपका राइट आंसर हो जाएगा B, B is the right answer. विकास की पांच अवस्था होती है। चलिए परिपाक काल का समय होता है, ये तो आपको पता ही होगा, बंदा परिपक्व यानी परिपक्व यानी बहुत ही समझदार कब होता है, तो आपको पता ही होगा। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे दोस्त, कमेंट कर लीजिए, अपना आंसर कलेक्ट कर लीजिए और कमेंट में ज़रूर बताइए कि पच्चीस नंबर में आपका कितना सही हो गया। तो चलिए सोलह नंबर का राइट आंसर हो जाएगा आपका C is the right answer, यानी कि नौ से बारह वर्ष। चलिए सत्रह नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। सत्रह नंबर के क्वेश्चन में आपका है कि परिपक्व काल का समय होता है, तो ये परिपाक और परिपक्व में बहुत फ़र्क होता है। ये परिपाक काल था जो आपका सोलह नंबर था, ये परिपक्व काल के समय का पूछ रहा है, तो क्या होता है ये आपको बताना है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा भाई बारह से अट्ठारह वर्ष, यानी कि बंदा जब क्या होता है भैया, क्या हो जाता है, ये आपका जब किशोरावस्था में पहुंच जाता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपका नेक्स्ट है कि प्रारंभिक वर्षों में वृद्धि तथा विकास की प्रक्रिया रहती है। तो प्रारंभिक वर्षों में विकास की प्रक्रिया धीमी रहती है, तेज़ रहती है, यही पूछ रहा आपसे। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे दोस्त, जो अत्यंत तीव्र गति होती है, यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। प्रारंभिक वर्षों में वृद्धि तथा विकास बहुत तेज़ी से होता है, सीखने की प्रक्रिया भी बहुत होती है। एक कहावत है, सीखने का अनोखा काल किसको कहते हैं भैया, शैशव काल को कहते हैं। झंझावात तूफान की अवस्था किसको कहते हैं, तो भैया किशोरावस्था को कहते हैं। लेकिन सीखने का अनोखा काल ये बहुत बार पूछा गया है, ये जो है शैशवावस्था को कहते हैं। फिलहाल आते हैं क्वेश्चन पर। प्रारंभिक वर्षों में वृद्धि तथा विकास की प्रक्रिया अत्यंत तीव्र होती है, यानी कि C is the right answer. Next आपका देखते हैं, अभिवृद्धि होती है तो क्या होती है, बहुमुखी प्रक्रिया, एकांकी प्रक्रिया, दोनों या फिर कोई नहीं। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा भैया एकांकी प्रक्रिया होती है क्या, अभिवृद्धि। नेक्स्ट आपका है विकास है, बहुमुखी प्रक्रिया, एकांकी प्रक्रिया, दोनों या फिर कोई नहीं। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ट्वेंटी नंबर का क्वेश्चन है, विकास है तो विकास भैया आपका क्या है, विकास आपका बहुमुखी प्रक्रिया है, विकास हर तरह से होता है। चलिए आगे देखते हैं, इक्कीस नंबर का क्वेश्चन है, बालक पहले आ, किस मांसपेशियों का पर नियंत्रण करना प्रारंभ करता है, मतलब किसको अपने वश में या फिर अपने दिमाग से चलाना सीखता है। तो आपको पता ही होगा, ट्वेंटी वन नंबर का क्वेश्चन है, तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, कलेक्ट कर लीजिए। तो D is the right answer हो जाएगा, यानी कि आपका हाथ और क्या भैया पैर दोनों को जो है नियंत्रण। सबसे पहले आप देखते होंगे बच्चे के पास
कोई अगर आप चीज़ फेंकते हैं, छोटा बच्चा है तो पूरा मुट्ठे से पकड़ता है, ऐसे मुट्ठे में, उसके बाद फिर धीरे धीरे वो उंगलियों से पकड़ना शुरू करता है, यानी कि उसका सबसे पहले जो नियंत्रण होता है किस मांसपेशी पर, वो भैया हाथ और पैर पर। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट आपका ट्वेंटी टू नंबर का क्वेश्चन है, संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के प्रवर्तक कौन थे? तो आपको पता ही होगा, very very important question, important तो भाई सभी हैं, फिलहाल कुछ क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो ट्वेंटी टू का आपका जो आंसर हो जाएगा मेरे दोस्त वो आपका A is the right answer हो जाएगा। जीन पियाजे जी संज्ञानात्मक विकास के प्रणेता या फिर प्रवर्तक कहे जा सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं, मनोविश्लेषण सिद्धांत के प्रवर्तक कौन है ये आपको बताना है, तो आपको पता ही होगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा मेरे दोस्त क्या हो जाएगा, कलेक्ट कर लीजिए, सिगमंड फ्रायड इनका पूरा नाम है, तो B is the right answer हो जाएगा ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन का। चलिए चौबीस नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, भाषा विकास सिद्धांत के प्रवर्तक कौन थे? तो भाषा विकास आपको पता ही होगा, क्या हो जाएगा क्वेश्चन मेरे दोस्त, आपका राइट आंसर हो जाएगा ए चॉम्स्की, बिल्कुल सही। अगर जहां भाषा विकास की बात आ जाए वहां पर चॉम्स्की ही राइट आंसर हो जाएगा। चलिए पच्चीस नंबर का क्वेश्चन और आखिरी क्वेश्चन है, मनोसामाजिक विकास के सिद्धांत के प्रवर्तक कौन है? तो ये आपको पता ही होगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा मेरे दोस्त, ट्वेंटी फाइव अपना नंबर कलेक्ट कर लीजिए। तो इरिक एरिक्सन इनका पूरा नाम है भाई, इरिक्सन इसमें दिया गया है बट इनका पूरा नाम इरिक एरिक्सन है। पूरा नाम जानना बहुत ज़रूरी होता है। चलिए अब आपको देते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो आपके एग्जाम के लिए होगा बहुत ही ज़रूरी। तो तैयारी जीत की तरफ बढ़ते रहिए और अपना लक्ष्य जो है हासिल करते रहिए। आइए चलते हैं परीक्षा उपयोगी एक दृष्टि में देख लेते हैं। नैतिक विकास का सिद्धांत आपके लॉरेंस कोहलबर्ग जी का है, मनोलैंगिक विकास का सिद्धांत ये सिगमंड फ्रायड जी का है, भाषा विकास का सिद्धांत चॉम्स्की जी का है और संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत जीन पियाजे जी का है। आप मनोसामाजिक विकास के सिद्धांत की बात कर रहे थे तो ये देखिए एरिक एरिक्सन। तो आपके जितने प्रश्न हमने कराए उन्हीं प्रश्नों के उत्तर आपके यहाँ पर दे रहे हैं। इंपॉर्टेंट फैक्ट और देख लेते हैं, वृद्धि और विकास के कितने तत्व होते हैं? तो भैया एक तो होता है परिपक्वता और एक होता है वातावरण, यानी कि दो होते हैं। नेक्स्ट आपका है अभिवृद्धि के लिए अधिगम की आवश्यकता है या फिर नहीं है? तो नहीं है भाई। नेक्स्ट आपका है कि व्यक्तित्व मापन के लिए मनोलैंगिक सिद्धांत किसने दिया? तो ये आपके सिगमंड फ्रायड जी हैं। चलिए आगे देखते हैं, नैतिक विकास के सिद्धांत यानी कि नैतिक विकास के लिए तीन स्तर और सात सोपान का जो सिद्धांत दिया था किसने दिया था? तो ये आपके लॉरेंस कोहलबर्ग जी हैं। नेक्स्ट आपका है संज्ञानात्मक विकास में कितनी अवस्थाओं का उल्लेख किया गया है? तो भैया और किसने किया है? तो ये आपके चार अवस्थाओं का उल्लेख किया है जीन पियाजे जी ने, ठीक है। और कौन कौन से हैं आपका है संवेगात्मक गामक, पूर्व संक्रियात्मक, मूर्त और औपचारिक, ये चारों का उल्लेख आपके जीन पियाजे जी ने किया है। तो इस प्रकार इंपॉर्टेंट फैक्ट यहीं पर समाप्त होते हैं। वीडियो कैसी लग रही है कमेंट में अपनी राय जरूर बताइए और प्लीज़ दोस्तों अपना कमेंट में नंबर ज़रूर बताइएगा, हमें बहुत अच्छा लगता है कि हमारे स्टूडेंट्स कितने अच्छे परफॉर्मेंस में हैं। तो बस आज के लिए इतना ही। नमस्कार सभी मित्र, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, जय हिंद।